हेलो डियर students, मैं आपका होस्ट और आपका दोस्त एक बार फिर से आपका स्वागत कर रहा हूं अपने इस YouTube channel VSM Academy the spirit of education. So बच्चों, लास्ट लेक्चर में मैंने सेट्स फिनिश कर दिया, सेट्स एंड रिलेशन, ये दो चैप्टर थे, दो टॉपिक थे। देखते हैं किसके किसके college में चैप्टर हुआ होगा। तो अगर बच्चों हुआ है, इसका मतलब आपने वो चैप्टर बहुत अच्छे से सीखा, क्योंकि लगभग मैंने हर एक क्वेश्चन उसके अंदर के सॉल्व किए हुए हैं, राइट। एंड जो भी चैप्टर का लिंक है, मैं हर एक चैप्टर को, जो भी मैं चैप्टर कराऊंगा उसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हर एक चैप्टर का आपको लिंक मिल जाएगा। एंड अगर आपने कोई वीडियो नहीं देखा है तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है, फटाफट लिंक पे जाओ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एंड लिंक पे क्लिक करो, आपको पूरा का पूरा कोर्स कौन सा सेट्स एंड रिलेशन का आपको मिल जाएगा। तो थंबनेल से तो आप समझ ही गए होंगे आज मैं क्या स्टार्ट करने वाला हूं। जी हां बच्चों, मैथ्स वन का ही एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाला हूं पब्लिक डिमांड पे। बोलो क्या है उसका नाम? कॉम्प्लेक्स नंबर्स। कुछ बच्चों ने मुझे बोला था लोकस भी स्टार्ट करने के लिए, बच्चों मैं लोकस भी स्टार्ट करूंगा एंड साथ ही साथ एक मैथ्स टू का भी टॉपिक स्टार्ट करूंगा। तो हम लोग पैरेलली मल्टीपल टॉपिक्स करते रहेंगे, राइट। क्योंकि आपको पता है कि एवरीडे लेक्चर आता है। अगर एवरीडे लेक्चर आता है इसका मतलब आपको पता है कि, अ, वीक में सा-, सेवन डेज होते हैं। अगर मैंने एक टॉपिक को दो दिन भी दिया मतलब मैं तीन टॉपिक कवर कर सकता हूं। वेरी गुड। सो आज हम लोग स्टार्ट करने वाले कॉम्प्लेक्स नंबर। आज के लेक्चर में बच्चों मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा basics of complex number. Complex number होता क्या है, राइट। कॉम्प्लेक्स नंबर को ऐड कैसे करेंगे, सब्ट्रैक्ट कैसे करेंगे, सारी की सारी चीजें। अब ध्यान देना, कॉम्प्लेक्स नंबर स्टार्ट करने के पहले कुछ मैं आपको बेसिक्स एक्सप्लेन करता हूं, जैसे Number System क्या होता है students. कई लोगों को Number System में प्रॉब्लम होता है कि सर ये Number System होता क्या है, राइट। तो आज के लेक्चर के बाद उन सभी को मैं गारंटी के साथ बोलता हूं Number System में प्रॉब्लम नहीं होगा। सो बच्चों फर्स्ट Number System, क्योंकि ये सब नंबर्स है ना, तो ये Number System बने कैसे, one by one sequential manner में उनके बारे में डिस्कस करते हैं। तो first number system is students natural numbers. बोलो फर्स्ट यहां पे क्या है बच्चों, नेचुरल नंबर्स। अब जो नेचुरल नंबर्स होता है उसको हम दिखाते हैं कैपिटल एन से। किससे दिखाते हैं? कैपिटल एन से। और उसकी वैल्यू स्टार्ट होती है वन से, तो one two three four dot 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 infinity. तो ये बच्चों क्या हमारा नेचुरल नंबर्स। फिर जो आपका सेकंड होता है उसको हम बोलते हैं होल नंबर। क्या बोलते हैं students? Whole numbers. अब ध्यान देना, आपके घर में अगर आप देखोगे तो एक सॉकेट होगा, सॉकेट में ऐसा थ्री पिन वाला सॉकेट होता है ना, एस बस उंगली नहीं डालनी उसके अंदर भाई, जोश मत आओ। वो जो सॉकेट होता है देखोगे ना वहां पे इस तरीके का होल जैसा कुछ होता है, होल, राइट। और वो किसकी तरह दिखता है नंबर में? जीरो की तरह। तो जीरो की तरह दिख गया मतलब होल नंबर को हम दिखाते हैं डब्ल्यू से, और जो उसकी वैल्यू स्टार्ट होती है जीरो से, क्योंकि होल जीरो की तरह दिखता है। जीरो आएगा, फिर वन आएगा, फिर टू आएगा बच्चों, थ्री four five six dot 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 infinite. So इसे हम क्या बोलते हैं? होल नंबर। अब कई लोग बोलेंगे सर आपने one two three four five infinite positive numbers बता दिए, जीरो को इंक्लूड कर दिया। एक बात और, जीरो का कोई साइन नहीं होता, zero is neither positive nor negative, मतलब जीरो का ना तो प्लस साइन होता है ना ही माइनस साइन होता है बच्चों। ओके, ये न्यूट्रल होता है। सो, हमने पॉजिटिव नंबर ले लिया, हमने जीरो ले लिया। जो आपका नेक्स्ट Number System आएगा जिसमें हम निगेटिव वाले नंबर्स को भी इंक्लूड करेंगे, और उसका नाम क्या होने वाला है students? That is called as, जी हाँ, integers. Okay perfect. So integers को दिखाते हैं आई पे, कहीं कहीं पे दिखाएँगे जेड से भी, बट डरने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे मैं जेड से नहीं दिखाऊँगा क्योंकि जेड से किसी और को दिखाऊँगा जो कि बेचारा एकदम कॉपीराइट लेके बैठा है। भाई मैं जेड से ही रिप्रेजेंट होऊँगा और किसी से नहीं, समझे ना? तो इसलिए हम लोग इंटीजर्स को आई से दिखा देते हैं। भाई आई की जो वैल्यू होगी ये जीरो होगी, वन होगी, then two, then three, four, dot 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 dot, साथ ही साथ लेफ्ट में जाओ minus one, minus two, minus three, dot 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 dot. Okay, याद है नंबर लाइन, नंबर लाइन के नंबर ऐसे ही होते हैं, राइट। अब इसमें अगर आप नंबर देखोगे बच्चों तो ये जो आपका वन से लेकर के इन्फानाइट है, इसको हम बोलते हैं आई प्लस। क्या बोलते हैं बच्चों? आई प्लस। और ये माइनस वन से लेके इन्फानाइट जो भी नंबर है इसको हम बोलते हैं आई माइनस। अब बोलोगे सर ये आई प्लस आई माइनस क्या है? आई क्या होता है? इंटीजर, प्लस मतलब पॉजिटिव, माइनस मतलब निगेटिव। तो आप क्या बोलोगे? आई प्लस मतलब बच्चों क्या? जी हाँ, पॉजिटिव इंटीजर्स। एंड अगर बोलेंगे आई माइनस तो क्या हो जाएगा? Just students, negative integers. So one two three four five, these are the positive integers. Minus one, minus two, minus three, five, infinite, उसे हम क्या बोलेंगे? Negative integers. जीरो का साइन क्या होता है? ना ही प्लस ना ही माइनस, जीरो का कोई साइन नहीं होता। तो बच्चों ये क्या हो गया, हमने क्या सिखा दिया आपको? इंटीजर्स। अब इंटीजर्स के बाद जो नेक्स्ट नंबर आने वाला है, और ये नेक्स्ट नंबर होगा, आ, कई लोग ने बोला सर नेचुरल नंबर आ गया, सर होल नंबर आ गया, सर इंटीजर आ गया, सर पॉइंट वाले नंबर कहां हैं? चलो उनकी भी डिमांड कंप्लीट कर देते हैं। सो, अब जो नंबर्स आने वाले हैं वो पॉइंट वाले नंबर्स हैं। सो, उनका हम स्वागत करेंगे तालियों के साथ। तो बोलो क्या नंबर है उसका? जी हाँ, that is called as students fractional numbers. So fractional numbers एक ऐसे नंबर्स होते हैं जिसके अंदर पॉइंट्स हम इंक्लूड करते हैं। अब थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं फ्रैक्शनल नंबर को। देखो सब लोग कंफ्यूज नहीं होना बच्चों। फ्रैक्शनल नंबर को हमने डिवाइड किया दो पार्ट में, first part and second part. जो आपका फर्स्ट पार्ट है उसका नाम है रैशनल। बोलो क्या नाम है बच्चों?
रैशनल नंबर्स, और जो सेकेंड है उसे हम बोलते हैं इररेशनल। बोलो क्या बोलते हैं? इररेशनल नंबर्स। देखो नंबर्स को लेकर के कई लोग कंफ्यूज रहते हैं कौन से नंबर क्या होते हैं। आज के लेक्चर में उनका सारा का सारा कंफ्यूजन खत्म। नंबर्स को किस सीक्वेंशियल मैनर में सीखना होता है मैं आपको सिखा रहा हूं। सो हम बात करेंगे रैशनल और इररेशनल, हिंदी मीडियम परिमेय और अपरिमेय, राइट। अब मराठी मीडियम भी वही सेम ही होगा, राइट। सो सबसे पहले हम बात करेंगे बच्चों क्या रैशनल नंबर्स के बारे में। तो अब ये रैशनल नंबर्स होता क्या है, तो डेफिनेशन में चलते हैं भाई फटाफट हम लोग। और डेफिनेशन क्या बोलता है कि कोई भी नंबर जो p डिवाइडेड बाय q के फॉर्म में हो, किसके फॉर्म में? P डिवाइड बाय q के फॉर्म में, जहां पे q की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती। So if a number in the form of p divided by q where q is not equal to zero, so कोई भी नंबर का रूप p अपॉन q के फॉर्म में हो लेकिन q की वैल्यू जीरो ना हो, तो ऐसे नंबर्स को हम क्या बोलते हैं students? जी हां, ऐसे नंबर्स को हम बोलते हैं रैशनल नंबर्स। अब कई लोग सोच रहे हैं सर q इक्वल टू जीरो क्यों नहीं, तो कई लोग को आंसर पता है, मुझे पता है उनके दिमाग में बात आ चुकी है। तो देखो सब लोग, अगर मैं जीरो अपॉन कोई नंबर लेता हूं, चलो क्यू ले लेता हूं, या चलो कोई नंबर लेता हूं दूसरा क्यू ना लेकर के, अगर मैं जीरो अपॉन फाइव लेता हूं, कोई भी नंबर है फाइव ले लिया, सो बच्चे याद रखना जीरो अपॉन एनीथिंग जीरो होता है। अगर न्यूमरेटर में जीरो आ गया, डिनोमिनेटर में कितना भी बड़ा जीरो आ जाए, राइट, हमेशा उसकी वैल्यू क्या आएगी? जीरो। लेकिन जीरो को छोड़ करके, क्योंकि डिनोमिनेटर में जीरो नहीं चाहिए, क्योंकि क्यों बच्चों के यहां पे आपका डिनोमिनेटर में, डिनोमिनेटर में जीरो नहीं होना चाहिए। उसके अलावा कोई भी नंबर हो, चाहे प्लस हो, चाहे माइनस हो, चाहे कुछ भी हो, राइट, वो आ गया मतलब जीरो ऊपर है, मतलब जीरो अपॉन एनीथिंग जीरो। लेकिन अगर मैं ऐसे लिखूं फाइव अपॉन जीरो, सो बच्चों जब कभी भी आपके डिनोमिनेटर में जीरो आता है ना, बड़ा टेंशन देता है। अरे कुछ नहीं टेंशन है यार, जब डिनोमिनेटर में जीरो आया तो सोचो समझो मत, डायरेक्टली क्या बोल दो, नॉट डिफाइंड। क्या बोलोगे students? Not defined. जो मैथमेटिशियंस हैं इसके ऊपर बहुत काम कर रहे हैं, लेकिन अभी तक कुछ ऐसा मालूम नहीं पड़ा है। सो ये क्या आपका नॉट डिफाइंड, जिसे हम बोलते हैं डज नॉट एग्जिस्ट। क्या बोलते हैं बोलो? डज नॉट एग्जिस्ट। कुछ लोग बोलेंगे नॉट डिफाइंड, कुछ लोग बोलेंगे डज नॉट एग्जिस्ट, कुछ लोग बोलेंगे इन्फिनिटी। क्या बोलेंगे students? Yes, infinity. ओके, तो तीनों नाम में से किसी भी बंदे ने कोई भी नाम ले लिया, समझ जाना वो किसकी बात कर रहा है, नॉट डिफाइंड। और नॉट डिफाइंड आ गया मतलब क्या? डिवाइड बाय जीरो। इसलिए रैशनल नंबर एक ऐसा नंबर होता है जिसके अंदर डिनोमिनेटर में जीरो नहीं होना चाहिए। बट डेफिनेशन क्या है? P upon Q. अब एक बात और, कई लोग रैशनल नंबर में बहुत कंफ्यूज होते हैं कि यार और क्या तरीके हैं पहचानने के रैशनल नंबर को, राइट। अब बोलोगे सर ऐसा क्यों किसी ने क्वेश्चन पूछा, तो उसका जवाब सुन लो। याद रखना बच्चों, मैं आपको जो बोल रहा हूं बहुत ध्यान से सुनना और कंफ्यूज मत होना। चाहे मैं रैशनल नंबर की बात करूं, चाहे मैं इररेशनल नंबर की बात करूं, दोनों का डेफिनेशन पी अपॉन क्यू ही होता है।
सोचो सोचो, दोनों का डेफिनेशन क्या होता है? पी अपॉन क्यू ही होता है। मतलब रैशनल नंबर भी पी अपॉन क्यू के फॉर्म में होता है और इरेशनल नंबर भी पी अपॉन क्यू के फॉर्म में होता है। लेकिन डिफरेंशिएट कैसे करेंगे? बोलोगे सर दोनों का डेफिनेशन पी अपॉन क्यू, क्योंकि आपने अभी तक यही पढ़ा हुआ है। देखो बहुत डिटेल में जा रहा हूं बच्चों में, बहुत डिटेल में। तो अभी तक आपने यही पढ़ा हुआ है कि पी अपॉन क्यू मतलब रैशनल नंबर, और किसी ने आपको इरेशनल नंबर का डेफिनेशन कभी बताया भी नहीं होगा, जाके चेक कर लो। वो लोग क्या बोलते हैं, root two, root three, root five, ये सब आपके इरेशनल नंबर है। लेकिन किसी ने कभी पूछा कि इरेशनल का डेफिनेशन क्या होता है? कभी नहीं पूछा होगा, क्योंकि आप लोग सोचते नहीं हो ना, ये तो प्रॉब्लम है। आप सोचते नहीं हो, सोचते नहीं तो आपका दिमाग कहां कैसे करेगा? तो सोचोगे तभी तो दिमाग काम करेगा। तो मैं आज आपको सिखाता हूं कि जो इरेशनल होता है बच्चों, उसको भी हम पी अपॉन क्यू के फॉर्म में लिखते हैं। लेकिन उन पी अपॉन क्यू के नंबर्स को पहचानते कैसे हैं कि ये रैशनल वाला है और ये इरेशनल वाला है। तो सुनो, रैशनल को पहचानने के लिए दो बंदे आते हैं। एक पहला आता है जिसका नाम है रिकरिंग। बोलो क्या नाम है बच्चों? रिकरिंग। रिकरिंग को हम और भी बोलते हैं क्या? नॉन टर्मिनेटिंग। ध्यान से सुना सब लोग, नॉन टर्मिनेटिंग। और जो दूसरा नंबर है उसे हम बोलते हैं नॉन रिकरिंग। समझ गए अच्छा से? नॉन रिकरिंग, जिसको हम बोलते हैं क्या? Terminating. So right students, very good. So non recurring and terminating. अब ध्यान रखना, दोनों का मीनिंग बताता हूं मैं। सो रिकरिंग मतलब क्या होता है? आपका ये नंबर बार बार रिपीट होगा, री अकरिंग। रिकरिंग को अगर मैं दो पार्ट में डिवाइड करूंगा, इसे बोलते हैं संधि विच्छेद हिंदी में। सो, अगर मैं रिकरिंग को दो पार्ट में डिवाइड करूं तो री आएगा और अकरिंग आएगा। री मतलब बार बार, अकरिंग मतलब आना, एक तरह से अकर आना, अकर होना। सो, अगर कोई नंबर बार बार आए, जैसे मैं अगर वन अपॉन थ्री लूं और इसको मैं डिवाइड करूं, हमेशा आएगा zero point three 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 three, भाई कितनी बार आएगा? Dot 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 infinite times. So इसको हम बोलते हैं रिकरिंग नंबर। जैसे मैंने बोल दिया zero point seven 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 dot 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 infinite, इसको भी हम क्या बोलेंगे? Recurring numbers. फिर जैसे मैंने बोल दिया zero point one two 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 dot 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 infinite, इसको हम क्या बोलेंगे बच्चों? Recurring numbers. तो रिकरिंग नंबर्स ये बड़े बड़े नंबर होते हैं, इन्फानाइट नंबर्स होते हैं। कैसे रिप्रेजेंट करेंगे बच्चों इसको हम लोग? 0.333 है ना, इसको आप लिख दो 0.3। किसके ऊपर कौन सा नंबर बार बार रिपीट हो रहा है? 3 रिपीट हो रहा है, सो क्या बोल देंगे? 3 बार। कहीं कहीं पे 0.3 डॉट भी बोलते हैं, डॉट मतलब वो नंबर रिपीट हो रहा है। सो बार बोलो, दिस इज 3 बार बोलो या 3 डॉट बोलो, दोनों का मीनिंग क्या होता है? सेम। बट मैक्सिमम केसेस में लोग क्या यूज करते हैं? बार, क्योंकि डॉट थोड़ा सा बहुत अटपटा लगता है, बट रिप्रेजेंट कर सकते हैं, कोई गलत नहीं बोलेगा। वैसे ही बच्चों 7 के लिए आप 0.7 बार बोलो या 0.7 डॉट बोलो, सॉरी मैंने बार ही लिख दिया, आ, एक मिनट, हाँ 0.7 बार बोलो या 0.7 डॉट बोलो, दोनों का मीनिंग क्या होता है? सेम। सिमिलरली इस केस में बोलो क्या हो जाएगा students, आप 0.12 बार बोलो या 0.12 डॉट डॉट बोलो। देखो अभी हमें दो डॉट लिखा, कितना गंदा सा लग रहा है, अटपटा सा लग रहा है कि नहीं? सो, वही वही बोलना चाह रहा हूं कि थोड़ा दिमाग लगाओ कि एग्जैक्टली है कैसा है, ठीक है? दिख रहा है सबको ये मेरा कर्सर? यस। तो ये तो हो गया आपका रिकरिंग, राइट। अब आता है नॉन रिकरिंग। नॉन रिकरिंग मतलब देखो, देखो रिकरिंग मतलब होता है नॉन टर्मिनेटिंग। देखो याद है टर्मिनेटिंग मतलब जो टर्मिनेट हो जाए, जो खत्म हो जाए, उसे हम बोलते हैं रिकरिंग। सॉरी नॉन मतलब जो खत्म ना हो, नॉन टर्मिनेटिंग है ना, सॉरी नॉन टर्मिनेटिंग मतलब जो खत्म ना हो, बार बार रिपीट होता जाए। नाम समझो, मीनिंग समझो, अपने आप समझ जाएगा। और जो नॉन रिकरिंग होता है मतलब रिपीट नहीं होता है, और रिपीट नहीं होता है मतलब खत्म हो जाता है, टर्मिनेट हो जाता है। तो आप क्या बोलोगे, जैसे टू डिवाइड बाय फाइव है तो आंसर क्या आएगा, zero point four, five four ज़ा ट्वेंटी ना, जीरो पॉइंट फोर आएगा। सो टर्मिनेट हो गया, रिपीट हुआ क्या? नहीं। जैसे मैंने बोल दिया आपको थ्री डिवाइडेड बाय सिक्स, तो आपका बोलो आंसर क्या आएगा, जीरो पॉइंट फाइव। सो ये ऐसे नंबर्स हैं जो वहीं पे फिनिश हो जा रहे हैं, तो इसे हम क्या बोले, नॉन रिकरिंग या तो टर्मिनेटिंग। तो बच्चों याद रखना, जो कोई भी नंबर्स रिकरिंग और नॉन रिकरिंग की कैटेगरी में आते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, रैशनल नंबर्स। अब आता है सबका टेंशन देने वाला बंदा, जिसका नाम क्या है, इररेशनल नंबर। आज आप सीखोगे इररेशनल नंबर कैसे पहचानते हैं। आपने जो बचपन में सीखा था, याद है ना बचपन का प्यार, यस, तो आपने जो बचपन में सीखा था वो बचपन का प्यार क्या बोलता है कि भाई रूट के अंदर कोई भी नंबर हो जिसका स्क्वायर रूट ना निकलता हो वो होता है इरेशनल। भाई सही बोला है लोगों ने, कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं उससे। याद है life of Pi movie, so life of Pi में जो पाई होता है ना, ये पाई को भी हम क्या बोलते हैं, इरेशनल नंबर। लेकिन और क्या पहचानने का तरीका है, रैशनल नंबर को पहचानने का तरीका है कि कोई भी नंबर जो रिकरिंग और नॉन रिकरिंग हो उसे हम क्या बोलेंगे, रैशनल। कोई भी नंबर जो रिकरिंग भी ना हो और नॉन रिकरिंग भी ना हो, लो कई लोगों के तो डब्बा गुल हो गया होगा, मुझे मालूम है कि सर ने क्या बोल दिया। तो सुनो, कोई भी नंबर जो रिपीट भी ना हो और फिनिश भी ना हो, ध्यान देना मैंने क्या बोला, रिपीट भी ना हो और फिनिश भी ना हो। क्यों रिपीट हो रहा है मतलब रिकरिंग, फिनिश हो रहा है मतलब नॉन रिकरिंग। मैंने क्या बोला, रिपीट भी नहीं होगा और फिनिश भी नहीं होगा, उसे हम क्या बोलेंगे, इररेशनल। देखो मैं एग्जांपल देता हूं बच्चों, देखो सब लोग मैं एग्जांपल दे रहा हूं, zero point one, one two, one two three, one two three four, one two three four five, one two three four five six, dot dot dot. मुझे बताओ कोई नंबर रिपीट हो रहा है क्या ना? देखो यहां पे नंबर रिपीट नहीं हो रहा है और इन्फानाइट जा रहा है, सो रिपीट नहीं हो रहा है मतलब रिकरिंग नहीं है। फिनिश हो रहा है क्या? वो भी नहीं हो रहा है, मतलब नॉन रिकरिंग भी नहीं है। मतलब ये ऐसा नंबर है जो कि ना ही रिपीट हो रहा है और रिकरिंग मतलब आ, क्या बोलते हैं, फिनिश भी नहीं हो रहा है। तो ऐसे नंबर को हम क्या बोलेंगे students, इररेशनल। कुछ और एग्जांपल, zero point zero one, Zero zero one, zero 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 one, zero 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 one, zero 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 one, dot dot dot. बोलो रिपीट हो रहा है क्या? देखो एक बार जीरो आया, फिर वन आ गया, फिर जीरो, फिर वन, फिर वन, सॉरी सॉरी उल्टा बोल दिया, जीरो वन, फिर जीरो जीरो वन, फिर जीरो आया, फिर जीरो आ गया, फिर जीरो। रिपीटेशन हो ही नहीं रहा यार, रिपीटेशन हो ही नहीं रहा है। और फिनिश भी हो रहा है क्या? नहीं। तो ऐसे नंबर्स को हम क्या बोलते हैं बच्चों? इरेशनल नंबर्स। तो आई होप कि अच्छे से समझ में आ गया होगा कि रैशनल नंबर क्या होता है और इरेशनल। सो कोई भी नंबर जो रिकरिंग और नॉन रिकरिंग की कैटेगरी में आएगा उसे हम क्या बोलेंगे? रैशनल नंबर। और कोई भी नंबर जो रिकरिंग नॉन रिकरिंग कैटेगरी में नहीं आएगा उसे हम क्या बोलेंगे? Irrational numbers. Clear students? Perfect. तो आज आपने क्या सीखा? फ्रैक्शनल नंबर। अब हमारा जो फिफ्थ वाला टाइप है, जो कि लास्ट टाइप है, जो हम बचपन से सीखते आ रहे हैं, जिसे हम बोलते हैं रियल नंबर्स। तो रियल नंबर्स मतलब all rational numbers and irrational numbers, मतलब सारे रैशनल नंबर और इरेशनल नंबर सबको आप कंबाइन कर दो तो बोलो क्या मिलेगा आपको? Yes, it is real numbers. मतलब आपके दिमाग में जो नंबर आता है बोल दो, प्लस में आए, माइनस में आए, पॉइंट में आए, डिवाइड में आए, जो दिल में आता है बोलो, वो सब क्या है बच्चों? रैशनल नंबर। समझ में आया सबको? Very good. अब एक बात और, कई लोग के दिमाग में सर ये इवन नंबर क्या होता है, ऑड नंबर क्या होता है, प्राइम नंबर क्या होता है, कंपोजिट नंबर क्या होता है। भाई these are the properties of numbers. तो कोई भी नंबर को इवन कब बोलते हैं? जब वो टू से डिवाइड होता है। कोई भी नंबर को ऑड कब बोलते हैं? जब वो टू से डिवाइड नहीं होता। और किसी भी नंबर को प्राइम कब बोलते हैं? जब खुद से हो या वन से हो। और कंपोजिट किसको बोलते हैं? जो किसी और नंबर से डिवाइड होना ही चाहिए। जैसे five, sorry six, six is composite क्योंकि वो बाहर अदर नंबर से डिवाइड होता है। मतलब प्राइम नंबर का अपोजिट यार। प्राइम क्या होता है? जो खुद से होगा और वन से होगा। जैसे five, five is a prime number, one से होता है, फाइव से होता है। लेकिन सिक्स, सिक्स खुद से होता है, वन से होता है, लेकिन अलग वाले नंबर से होता है। किससे? टू और थ्री से भी तो होता है। सो हमारा सिक्स यहाँ पे प्राइम नंबर नहीं है। प्राइम नंबर नहीं है तो क्या होगा? कंपोजिट। जो प्राइम नहीं होगा वही तो क्या होगा आपका? कंपोजिट। बात खत्म। तो ये हो गया हमारा रियल नंबर्स। मतलब अभी तक आपने ये सारी चीजें सीखी हुई हैं। तो अब क्या होता है रियल नंबर? अब थोड़ा सा हम लोग डिस्कस करते हैं और चीज, जैसे आ, ये जो पूरा वर्ल्ड है, वर्ल्ड को चलाने के लिए हमेशा दो एनर्जी होती है जिसे बैलेंस करना होता है ना। एक होता है पॉजिटिव एनर्जी और एक होता है नेगेटिव एनर्जी। कभी ऐसा नहीं होगा कि सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिव एनर्जी है पूरे वर्ल्ड में, नो, नेगेटिव एनर्जी भी है। ऐसा भी नहीं हो सकता कि सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव एनर्जी है, पॉजिटिव नहीं है। सो बच्चे पूरे वर्ल्ड को बैलेंस, बैलेंस करने के लिए, अर्थ को, पृथ्वी को बैलेंस करने के लिए, पूरे ब्रह्मांड को बैलेंस करने के लिए हमेशा पॉजिटिव और नेगेटिव एनर्जी होती है।
मतलब अगर भगवान है तो भाई याद है ना, गॉड है तो एविल भी होगा। उसी तरीके से हमने तो नहीं देखा, बट ठीक है ना यार, भगवान को भी नहीं देखा लेकिन मानते कि नहीं, क्योंकि हमारा हमारा मानना ही सबसे इंपॉर्टेंट था। इसीलिए याद रखना, क्योंकि गॉड हमारी पॉजिटिव एनर्जी है और जो एविल होता है या डेविल होता है वो हमेशा क्या होता है, आपकी निगेटिव एनर्जी। समझ रहे students? बस वही चीज है, वही समझना है आपको यहां पर भी। मतलब अगर कोई चीज रियल है, मतलब रियल नंबर्स हैं, तो ऐसे भी नंबर होंगे जो रियल नहीं होंगे, हाँ है ना? जैसे आप सपने देखते हो ना, सपने क्या होते हैं, रियल होते हैं क्या? नहीं। अरे सपने देखना, उसको पूरा करना अलग बात है, लेकिन जो देखते हैं वो रियल होते हैं क्या? नहीं, है कि नहीं? सो मेरे कहने का मतलब यहां पे है कि अगर कोई चीज रियल है तो नॉन रियल होगा, जिसे हम क्या करते हैं, इमेजिन करते हैं, सोचते हैं कि ऐसा होने वाला है। तो बच्चों राइट, जो आपका नेक्स्ट Number System आने वाला है रियल नंबर के बाद, क्योंकि रियल का अपोजिट क्या होगा, imaginary, something which is not real, ऐसी चीजें रियल ना हो, मतलब इमेजिनेशन वाली चीजें हो, मतलब इमेजिनरी हो। तो जो नेक्स्ट नंबर आने वाला है बच्चों, उसे हम क्या बोलते हैं, इमेजिनरी नंबर्स। इसका जिक्र टेंथ में हुआ था क्वाड्रेटिक इक्वेशन में, लेकिन कई लोगों ने ध्यान नहीं दिया। याद है प्रॉपर्टीज, याद है nature of roots, when value of discriminant, याद है b square minus four AC की वैल्यू, अगर b square minus four AC की वैल्यू जीरो से बड़ी होती है, आप क्या बोलते थे, roots are real and unequal. अगर b square minus four AC की वैल्यू जीरो के इक्वल है, roots are real and equal. लेकिन अगर b square minus four AC की वैल्यू माइनस में आ गई, निगेटिव आ गई, तब आप बोलते सर नो रियल रूट्स, भाई रूट्स रियल नहीं है। अरे रूट्स रियल नहीं है मतलब क्या हो गया, इमेजिनरी। देखा आपने सीखा था वहां पे, लेकिन किसी ने बताया तो नहीं होगा, मैंने नहीं सिखाया ना इसके लिए, राइट। तो चलो आज हम बात करते हैं इमेजिनरी नंबर्स के बारे में। क्या होता है, ध्यान से सुनना सब लोग, थोड़ी सी बात करते हैं। अगर मैं लेता हूं फोर, ध्यान देना बच्चों, अगर मुझे निकालना है फोर का स्क्वायर रूट, तो कुछ लोग बोलेंगे सर फोर का स्क्वायर रूट होता है प्लस टू, और कुछ लोग बोलेंगे सर माइनस टू। बड़ा सही है भाई, दोनों होता है प्लस टू माइनस टू, क्योंकि स्क्वायर रूट हमेशा प्लस माइनस में आता है। सो फोर का स्क्वायर रूट बोलो क्या होता है बच्चों, plus two minus two, right, very nice. फिर आते हैं हम लोग नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के ऊपर। जैसे मैं अगर बात करूं कि अगर मैं आपको बोलूं कि बच्चों फोर का स्क्वायर रूट होता है प्लस टू माइनस टू, तो रिवर्स क्या बोलूंगा, इस प्लस टू और माइनस टू का स्क्वायर करोगे तो फोर आएगा। चेक करते हैं, मतलब प्लस टू का स्क्वायर प्लस फोर सही है, माइनस टू का स्क्वायर प्लस फोर, क्योंकि नंबर चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, हमेशा आंसर पॉजिटिव, उसका स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव ही आता है। मतलब जो आपने लिखा सही लिखा। चलो एक और लेते हैं एग्जांपल। मान लो मुझे दिया है रूट के अंदर माइनस फोर दे दिया, क्या दे दिया बच्चों, माइनस फोर। अब कई लोग सोचेंगे सर इसका वैल्यू, क्योंकि कई लोग सोच भी होंगे सर इसकी वैल्यू क्या होगी, प्लस टू होगी कि माइनस टू होगी। चलो देखते हैं, देखते हैं।
प्लस टू और माइनस टू लिख के देखते हैं और देखते हैं कौन सा आंसर राइट होता है। सो, अगर मैं बोलता हूं बच्चों कि माइनस फोर का स्क्वायर रूट प्लस टू या माइनस टू में कोई तो आने वाला है, कोई तो होगा, देखते कौन सा हो सकता है। So plus two minus two, sorry minus four का स्क्वायर रूट में से या तो प्लस टू होगा तो माइनस टू होगा, राइट, ऐसा मान रहे हैं। तो अगर मैं रिवर्स प्रॉपर्टी अप्लाई करूंगा कि भाई अगर माइनस फोर का स्क्वायर रूट प्लस टू या माइनस टू में से कोई एक है, इसका मतलब प्लस टू या माइनस टू को जब स्क्वायर करोगे तो माइनस फोर भी तो आना चाहिए ना। देखते हैं किसका स्क्वायर करने से माइनस फोर आता है। जिसका स्क्वायर करने से माइनस फोर आएगा समझ जाना वही हमारा स्क्वायर रूट है, किसका, माइनस फोर का। देखते हैं तो प्लस टू का स्क्वायर करो भाई, प्लस टू का स्क्वायर, सर प्लस टू का स्क्वायर फोर होता है, अरे मुझे तो माइनस फोर चाहिए, मतलब नहीं है, अरे डेफिनेटली माइनस टू होगा। कई लोग के दिमाग में बात आ गई होगी, चेक करो भाई, ज्यादा बोलते हैं ना भावनाओं में बह मत जाओ दूसरों के, चेक करो माइनस टू का स्क्वायर। सो बच्चों माइनस टू का स्क्वायर प्लस फोर, क्योंकि भाई प्लस हो या माइनस हो स्क्वायर करने पर आंसर प्लस ही आता है, हाँ है ना। माइनस टू का स्क्वायर भी क्या होगा, प्लस। मतलब मेरे कहने का मतलब यहां पे यह है कि ये माइनस फोर का स्क्वायर रूट ना ही प्लस में आता है ना ही माइनस में आता है, मतलब ये दोनों रूट नहीं है। तो कई लोग बोलेंगे सर तो क्या है, सीधे सीधे बताओ ना, याद है थ्री इडियट्स, बस वही चीज मैं करने वाला हूं, सीधे सीधे बताने वाला हूं, मैं घुमा फिरा के नहीं बोलूंगा। ये जो रूट ऑफ माइनस फोर है, ध्यान देना, किसी भी नंबर में जैसे रूट आ गया, अगर रूट के अंदर, मैं बात कर रहा हूं सिर्फ और सिर्फ स्क्वायर रूट की, भाई मैं क्यूब रूट की बात नहीं कर रहा हूं यहां पे। अगर स्क्वायर रूट के अंदर माइनस साइन आ गया, बोलो क्या आ गया, माइनस साइन, ध्यान देना वो कौन सा नंबर है, इमेजिनरी नंबर। बोलो कौन सा नंबर है, इमेजिनरी नंबर। कैसे समझेंगे देखो सब लोग, रूट ऑफ माइनस फोर को मैं लिख सकता हूं फोर इंटू माइनस वन, लिख सकता हूं कि नहीं, क्योंकि four into minus one is minus four. इसको अलग करते हैं, सब लोग ध्यान दो सब लोग। सो फोर को अलग किया and root of minus one को अलग किया, क्योंकि सेम ही बात हुई ना, root four into minus one is minus four. So root of minus four यहां पे कॉपी कर रहा हूं बच्चों। अब सबको पता है रूट ऑफ फोर की वैल्यू क्या होती है, प्लस टू माइनस टू, देखो ऊपर होती ही नहीं, सबने लिख दिया इसको plus minus two. But what about root of minus one, भाई यही तो बंदा है जो रोल प्ले करने वाले, किसका, इमेजिनरी नंबर। सो ये क्या है students आपका, इमेजिनरी नंबर्स। बोलो क्या आपका ये इमेजिनरी नंबर्स। सो याद रखना किसी ने भी इमेजिनरी नंबर बोला और इसको हम दिखाते हैं आई से, बोलो किससे दिखाते हैं, आई से, और ग्रीक में इसको बोलते हैं I O T A, that is iota. Okay, so आप आयोटा बोलो या इमेजिनरी नंबर्स बोलो, बोथ आर सेम। लेकिन हम क्या सीखेंगे, इमेजिनरी नंबर्स। सो मतलब कहीं पर भी रूट ऑफ माइनस वन दिख गया उसको क्या बोल देंगे बच्चों, आई, क्योंकि आई की वैल्यू क्या होती है, रूट ऑफ माइनस वन। अब आपको यहां पे बात क्लियर हो गई ना कि इमेजिनरी नंबर क्या होता है। यस, सो रूट के अंदर माइनस दिख गया मतलब यस स्टूडेंट्स, तो क्या होगा आपका, इमेजिनरी नंबर्स। जैसे मैंने बोल दिया रूट ऑफ, एक मिनट, मैंने बोल दिया आपको, यहां पे करते हैं हम लोग थोड़ा सा यहीं पे साइड में। अगर मैंने बोल दिया रूट ऑफ माइनस नाइन तो बोलो क्या हो जाएगा, इसको लिखोगे नाइन इंटू माइनस वन, इसको सेपरेट करो, बोलो क्या हो जाएगा, नाइन इंटू रूट, मतलब root of nine into root of minus one. Root nine मतलब सिंपल है ना, plus minus three, but root of minus one क्या होगा, जी हाँ आई होगा, तो वैल्यू क्या होगी, प्लस माइनस थ्री आई, जैसे यहां पे क्या था प्लस माइनस टू आई। तो कहीं पर भी किसी भी नंबर के साथ में आई दिख गया बच्चों से हम क्या बोलेंगे, इमेजिनरी नंबर्स। सो हमने इमेजिनरी नंबर एक्सप्लेन कर दिया। अब इमेजिनरी नंबर एक्सप्लेन करने के बाद थोड़ा आई के बारे में और डिस्कस कर लेते हैं। सो याद रखना आई की वैल्यू होती है रूट ऑफ माइनस वन। अब हम क्या करेंगे, अगर निकालना हुआ आई स्क्वायर, सो बच्चों आई स्क्वायर मतलब रूट ऑफ माइनस वन का स्क्वायर। सब लोगों को पता है क्या कि स्क्वायर रूट और स्क्वायर हमेशा एक दूसरे के दुश्मन होते हैं, जहां भी आएंगे मार देंगे एक दूसरे को, तो सिर्फ अंदर का नंबर बचेगा, मतलब क्या बचेगा, माइनस वन। अगर आई क्यूब निकालना है तो इसको मैं लिख सकता हूं आई स्क्वायर इंटू आई। बोलो आई स्क्वायर की वैल्यू आपने ऊपर निकाली, क्या निकाली बोलो, माइनस वन इंटू आई, और माइनस वन इंटू आई बोलो क्या हो जाएगा students, minus I. Easy, very nice. अगर मुझे निकालना I raise to four, so I raise to four का मैं लिखूंगा I square into I square. देखो मैं इस तरीके से लिखता हूं कि क्वेश्चन बहुत आसानी से आ जाए, ठीक है ना। So I square into I square, बोलो आई स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन, और आई स्क्वायर क्या होता है again minus one, so minus one into minus one is plus one. अगर मुझे निकालना है I raise to five, so I raise to five कैसे निकालोगे बोलो बच्चों, I raise to four into I. बोलो आई रेस टू फोर की वैल्यू आपने ऊपर निकाली, बोलो क्या होती है, one into I, that is equal to I. So at least आपको ये पांच वैल्यू याद होने चाहिए आई के रिस्पेक्ट में। बच्चों आई की value root of minus one, I square minus one, I cube minus I, I raise to four plus one, I raise to five I. तो ये वैल्यू आपको याद होनी चाहिए आई के रूप में, क्योंकि आगे हम लोग कई जगह पे ये आई की वैल्यूज हम यूज करने वाले हैं। सो, बच्चों आज मैंने आपको इमेजिनरी नंबर इंट्रोड्यूस कर दिया, लेकिन अभी तक कॉम्प्लेक्स नंबर आया नहीं है। कोई बात नहीं students, सो कॉम्प्लेक्स नंबर को हम लोग याद रखना टू बी कंटिन्यू, थोड़ा तो सस्पेंस रहना चाहिए ना, और नेक्स्ट लेक्चर में नेक्स्ट एपिसोड में सीखेंगे। तो नेक्स्ट एपिसोड में आएंगे और बात करेंगे कॉम्प्लेक्स नंबर के बारे में एंड कॉम्प्लेक्स नंबर के ऑपरेशंस के बारे में। बहुत मजा आने वाला है, मैं पहले ही बोल रहा हूं, बहुत अच्छा और बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बहुत इंटरेस्टिंग चैप्टर है, ठीक है। सो गाइस नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग कॉम्प्लेक्स नंबर सीखेंगे। आज मैंने आपको इमेजिनरी नंबर और बेसिक नंबर का डेफिनेशन दे दिया, क्योंकि आपको ये सारी चीजें पता होनी चाहिए थी। मैं आपको बता देना चाहता हूं, नाम से ही मालूम पड़ता है कॉम्प्लेक्स नंबर, ये कॉम्प्लेक्स है मतलब इसके अंदर रियल नंबर भी आएगा और इमेजिनरी भी आएगा, तभी तो बनेगा ना complex. Yes, so complex number is a combination of real numbers and imaginary numbers. So students next lecture में हम बात करेंगे कॉम्प्लेक्स नंबर के लिए। सो वीडियो अगर पसंद आया, डेफिनेटली पसंद आया होगा यार, तो फटाफट लाइक करो, एंड अपने दोस्तों में वीडियो को शेयर करो। अगर अभी आपने सब्सक्राइब नहीं किया भाई गलत कर रहे हो यार, गलत कर रहे हो, देख रहे हो ना एनर्जी दे रहा हूं, उसका तो कुछ तो लिहाज करो, अरे कुछ तो शर्म करो। याद है ना वो डायलॉग कौन सा मूवी का, अक्षय कुमार की मूवी का है कि नहीं? सो, कुछ तो थोड़ा सा लिहाज करो चीजों को आप एंड सपोर्ट करो यार। आप लोगों के लिए मैं बैठा हूं यहाँ पे, आप लोगों का साथ देने के लिए, आप लोगों को आगे बढ़ाने के लिए बैठा हूं यहाँ पे। एंड ये तभी होगा जब आप लगभग मेरे हिसाब से मुझे सपोर्ट करोगे। सपोर्ट इन द सेंस, देखो जितना ज्यादा नंबर ऑफ students होते हैं उतना मजा आता है पढ़ाने में, एनर्जी और आती है। और वो एनर्जी कब आएगी? जब students होंगे, और students नहीं तो एनर्जी कैसे आती है, है कि नहीं? राइट। सो टेंशन ना लो, मैं लाइव भी लेक्चर लेना स्टार्ट करूंगा आगे चल करके, लेकिन तब तक जब तक पूरे बच्चे ना आ जाएं। सो धीरे धीरे हम लोग आगे बढ़ेंगे बच्चों, कोई बात नहीं। So thank you so much for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में guys. Thank you so much, bye bye students.